ने बताया जैसे ही जमीन पर धरातल पर गिरा, इसमें से पहला जो कंपार्टमेंट रहता है, पहला टैंक जो रहता है, उसमें से क्या होता है, फ्यूल चारों तरफ फैल जाता है और वही फ्यूल क्या करता है, धीरे धीरे बादल का रूप लेता है। Hi guys, welcome to maxup knowledge. दोस्तों, हाल ही में आप लोग जान रहे हैं कि विश्व में क्या चल रहा है। सबसे पहले बात यही आती है कि यूक्रेन और रूस वार, इसमें ये मामला सामने आ रहा है कि हाल ही में दावा किया जा रहा है कि russia ने यूक्रेन पर वैक्यूम बम का प्रयोग किया गया है। क्या है ये वैक्यूम बम, क्यों इसका इतना विरोध किया जा रहा है? जब युद्ध ही हो रहा है तो इस वैक्यूम बम का इतना विरोध क्यों किया जा रहा है कि russia को इसका यूज नहीं करना चाहिए था। आखिर जब युद्ध की बात हो रही है, मरने मारने की बात हो रही है, तो हम क्यों ना यूज करें, क्यों ये russia का इतना विरोध किया जा रहा है, इस पर समझते हैं। इसी पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या है वैक्यूम बम, कैसे ये काम करता है, कैसे यूज किया जाता है, क्या इसका उपयोग होता है, कैसे ये खतरनाक है, इसका पहले कौन-कौन यूज किया गया, क्या ये परमाणु बम है, इसी पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसके पहले कि हम लोग टॉपिक में और डीप में जाएं, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरह की जानकारी बड़े ही आसान शब्दों में कम समय में आपको ये मिलती रहे। तो चलिए अपने टॉपिक पे चलते हैं। दोस्तों, हुआ क्या कि हाल ही में जैसा कि आप लोग जान रहे हैं रूस और यूक्रेन विवाद चल रहा है। ऐसे में ये कहा गया है कि russia ने यूक्रेन पर वैक्यूम बम का प्रयोग किया है। हालांकि इस बात की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है और ये आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि नहीं हुई, हुई है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि russia ने ऐसा किया है, जिसका कई देशों के द्वारा इसकी निंदा की जा रही है कि ये इंसानियत के भी खिलाफ है। तो चलिए जानते हैं क्या है वैक्यूम बम। दोस्तों, वैक्यूम बम को कई नामों से जाना जाता है, जैसे एरोसोल, aerosol बम भी कहा जाता है, थर्मोबैरिक वेपन भी कहा जाता है और इसे वैक्यूम बम भी कहा जाता है। क्यों इसको ऐसा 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 नाम दिया गया है, क्या इसकी खासियत, इसे जानेंगे। समझिए ये बात कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये भी परमाणु की ही तरह, परमाणु बम की ही तरह होता है, लेकिन ये परमाणु बम नहीं है। होता क्या है दोस्तों, ये जो बम होता है ये कई आकार के होते हैं। जैसे आप ग्रेनेड देखते हैं उस आकार का भी होता है। इसके अलावा ये जो रॉकेट लॉन्चर के भी जो होता है रॉकेट, उसमें उसके आकार का भी होता है। कई अलग अलग आकार के अपनी आवश्यकता अनुसार इसे बनाया जाता है। कई देशों के पास ये बम है, अभी ये भी जानेंगे कौन कौन इसका यूज किया। सबसे पहले ये जानिए कि ये कैसे काम करता है। इसे रॉकेट लॉन्चर या आप कह सकते हैं कि इसे विमान के द्वारा भी छोड़ा जा सकता है, गिराया जा सकता है, इसके द्वारा अटैक किया जा सकता है, इसे फेंका जा सकता है। मान लीजिए कि अगर इसे कहीं किसी विमान के द्वारा अगर इसे छोड़ा गया, ये विमान है आपका, और यहां से आपको अगर कोई बम जो वैक्यूम बम है उसे अगर कहीं गिराया जाता है, मान लीजिए धरातल पे आकर गिरा यहाँ कहीं, और ये कोई ऐसा इलाका है जो जहाँ पे लोग निवास करते हैं, यानी कि एक नगर है कोई, और यहाँ बिल्डिंग है बड़ी बड़ी, मकान भी हैं कई तो, और हर तरफ चारों तरफ मतलब ये भरा है पूरे, चाहे भरा हो चाहे ना भरा हो, लेकिन तब भी खतरनाक है। ये बम यहाँ आकर गिरा, जैसे ही यहाँ गिरेगा, यहाँ पर दो कंटेनर होते हैं, एक फ्यूल कंटेनर होते हैं। पहला जो होता है ये जैसे ही गिरेगा वो पहला फ्यूल कंटेनर जो रहेगा वो फट जाएगा या आप कह सकते हैं खुल जाएगा। जब ये कंटेनर खुलेगा तो यहाँ से जो फ्यूल रहेगा इसमें ये फैल जाएगा चारों ओर। अब देखते ही देखते कुछ ही देर में ये जो फ्यूल रहेगा एक धुंध का रूप ले लेगा, यानी कि बादल जैसा रूप ले लेगा और ये हर जगह पूरा इलाके में पूरे फैल जाएगा, चाहे वो कोई इलाका रहे। जैसे बिल्डिंग भी है, अगर वो पूरी तरह से सील है तभी थोड़ी बहुत कुछ गुंजाइश है कि वो बच जाए, अन्यथा ये हर इलाके में, हर रूम में, हर बिल्डिंग में कितनी भी कैसी बिल्डिंग रहे, कितनी मजबूत रहे, वो हर जगह घुस जाएगा और ये बादल हर जगह फैल जाएगा। अब आप कहेंगे बादल से क्या मतलब, बादल क्या कर सकता है? यही बहुत खतरनाक होता है। जैसे ही फैलता है ये क्या करता है कि अपने चारों तरफ की जितनी भी ऑक्सीजन रहेगी, जहां तक ये जा सकता है, जहां पर ये पहुंचा वहां की ऑक्सीजन ये क्या करेगा, सारी सोख लेगा। सारी ऑक्सीजन जो रहेगा ये सोख लेगा, जब ऑक्सीजन की लेवल भी कम हो जाएगा। इसके बाद देखा जाता है एक और विस्फोट होता है जिसमें से आग निकलती है। वही आग क्या करता है, ये जो भी बादल फैले हुए हैं ये आग का रूप ले लेती है और एक आग का छल्ला जैसा बन के ये चारों तरफ फैल जाता है। और ये आप जानते हैं कि पहले से ये जो बादल का छल्ला है ये हर रूम में, हर मकान में, हर घर में, हर जगह फैल चुका है, जिसके वजह से जब ये ब्लास्ट होता है तो ये और आग पकड़ लेता है, जो कि और भी खतरनाक हो जाता है, जो कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग, मकान सब धराशायी हो जाते हैं। सैनिकों को भी नुकसान होता है, सैनिकों के जो हथियार होते हैं, जितनी भी गाड़ियाँ होती हैं, सबको गला खत्म कर देती है। इसके अलावा जो इंसान की तो आप जान ही सकते हैं कि क्या कंडीशन होती है, यानी कि मौत हुई हो जाती है। तो यही खतरनाक बात है कि ये जब बम यहाँ गिरता है तो एक तरह से इसमें रेडिएशन भी निकलती है जो कि ऑक्सीजन को भी सोख लेता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं परमाणु बम में से भी एक रेडिएशन एक तरह का निकलता है जो कि लोगों के लिए जिस तरह से वो खतरनाक होता है उसी तरह ये भी खतरनाक होता है, जिसे वैक्यूम बम बोला जाता है या आप इसे कह सकते हैं थर्मोबैरिक वेपन या एरोसोल बम भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे फ्यूल एयर विस्फोटक भी कहा जाता है। इसे कई नामों से जाना जाता है। तो तीसरा नाम भी आप जोड़ सकते हैं इसमें, फ्यूल एयर विस्फोटक। क्यों फ्यूल एयर विस्फोटक? क्योंकि आप जानते हैं, मैंने बताया जैसे ही जमीन पर धरातल पर गिरा, इसमें से पहला जो कंपार्टमेंट रहता है, पहला टैंक जो रहता है, उसमें से क्या होता है, फ्यूल चारों तरफ फैल जाता है और वही फ्यूल क्या करता है, धीरे धीरे बादल का रूप लेता है, बादल हर जगह फैल जाता है। फिर वही बादल में एक और विस्फोट हो जाता है इसके द्वारा और वो तुरंत आग का रूप पकड़ लेता है, एक छल्ले का रूप पकड़ लेता है जो कि चारों तरफ फैल जाता है। ऐसे में इसी में देखा जाता है तब ये खतरनाक होता है। अब ऐसे में आप कहेंगे इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? आप जैसा कि जानते हैं कि ये रूम में घुस जाता है, हर जगह अंदर कहीं भी जब बादल बन गया, धुंध जैसा होगा तो इसे कहीं भी जाने में आसानी रहेगा। ऐसे में देखा जाता है, आप इसका अनुमान लगा सकते हैं कि इसका यूज कहाँ किया जाएगा। लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, जैसे कोई ऑपरेशन है, जैसे कहीं पे कोई आतंकी छुपा है, कोई दुश्मन छुपा है, कोई अपराधी छुपा है किसी गुफा में, किसी ऐसी जगह जहाँ पे अंदर जाना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है, तो ऐसे में क्या किया जाता है, सेना का यूज किया जाता है। सेना क्या करती है, इसका यूज करती है वैक्यूम बम का और उसे अंदर छोड़ दिया जाता है। जब अंदर वो जाके इसी तरह से ब्लास्ट होता है, इसी इसी स्टेप में, कि कई स्टेप में जैसे मैंने बताया कि ब्लास्ट होता है, अंदर जाके जब वो ब्लास्ट होता है तो वो पूरा तहस नहस करके रख देता है, तो उसमें इंसान का बचना मुमकिन ही नामुमकिन है।
ऐसे में ये कहा गया कि इसका यूज एक तरह से आप कह सकते हैं परमाणु बम नहीं, ये अगर आप एक पॉइंट नोट कीजिएगा कि वि-, पहला विश्व का जो हाँ, सबसे बड़ा गैर परमाणु बम है, ये विश्व का सबसे बड़ा गैर परमाणु बम क्या है, थर्मोबैरिक वेपन, जिसे आप कह सकते हैं वैक्यूम बम या एरोसोल बम भी। तो ये विश्व का सबसे बड़ा गैर परमाणु बम होता है जिसे कि हम वैक्यूम बम बोलते हैं, जिसके कई देशों के द्वारा इसका वि-, विरोध किया जाता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी ये दावा किया जा रहा है कि russia ने यूक्रेन पर इसका यूज किया है। इसको जान लिए कि ये कैसे काम करता है। आप, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे अलग-अलग स्टेप में ये काम करता है और इसे क्यों इसे गैर परमाणु बम भी बोला जाता है सबसे बड़ा। इसे समझिए क्यों ऐसा बोला जाता है इसे। दोस्तों 2003 में यूएसए ने 2003 में यूएसए ने इसका पहला परीक्षण किया था 2003 में, वो भी था अट्ठानवे सौ किलोग्राम, अट्ठानवे सौ किलोग्राम के इस वैक्यूम बम का इसने परीक्षण किया था। इसके चार साल बाद, चार साल बाद russia ने, russia ने भी इसका प्रयोग किया था और इसका परीक्षण किया था, जो भी, जो कि ये भी सफल रहा था। तो जो र-, यूएसए ने इसका यूज किया था उसका नाम था मदर ऑफ ऑल बम। इसने जो किया था उसका नाम था मदर ऑफ ऑल बम, जिसका नाम है मदर ऑफ ऑल बम, जिसने अमेरिका ने इसका परीक्षण किया था, मदर ऑफ ऑल बम किया गया था। और russia की अगर बात की जाए तो इन्होंने जब परीक्षण किया तो इसका नाम रख दिए father of all bomb, father of all bomb. तो जब यूएसए ने किया तो इन्होंने कहा कि हम क्यों कम रहें, तो इन्होंने मदर ऑफ बम ऑल बम किया, इन्होंने फादर ऑफ ऑल बम कर दिया। इस तरह से देखा गया कि ये जब ब्लास्ट हुआ तो लगभग चौवालीस टन, चौवालीस टन जो पारंपरिक बम होते हैं उसका जितना विस्फोट होता है उसके बराबर एक के द्वारा यहाँ पर विस्फोट हुआ था। इसलिए इसे कहा गया दुनिया का सबसे बड़ा गैर परमाणु बम बोला गया, या दुनिया का सबसे खतरनाक गैर परमाणु बम वो है वैक्यूम बम, या आप कह सकते हैं थर्मोबैरिक वेपन या एरोसोल बम, जो कि यूएसए ने इसका यूज किया, russia ने किया। इसका पहला यूज अगर बात करें तो द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी के सेनाओं के द्वारा किया गया था। हालांकि तब उस समय ये इतना अपग्रेड वर्जन नहीं था, बाद में इसे धीरे धीरे क्या किया जाए, इसे अपग्रेड किया गया और इसमें इसका वर्जन और विकसित होता रहा। अभी भी कहा जा रहा है कि कई देश इसे विकसित करने में लगे हैं, कई देश इसे खोज करने में, बनाने में लगे हैं कि ये वैक्यूम बम किसी तरह बन जाए। आप लोग ध्यान दीजिए कि ये जो यूएसए है पहले क्या करता है, खुद अपने हथियार बना लेता है, बाद में क्या करता है कि ये दूसरे देशों को इस तरह से ये दुनिया में जाल फैलाया है कि दूसरा देश इसका यूज न कर पाए। कि ये कहता है कि ये मान, इंसानियत या मानवाधिकार के खिलाफ है ये बम, तो इसलिए इसका यूज न किया जाए, इसे न बनाया जाए, उसका विद्रोह करता है, विरोध करता है। लेकिन जब आपको इतना ही टेंशन है तो आप खुद इसे क्यों बनाते हैं? तो इसलिए देखा जाता है कि पहले ये इसी तरह बना लेता है, फिर बाद में इसका विरोध करता है। यही देखा जाता है कि अब कोई देश अगर इस तरफ कदम उठाता है तो बाकी जो बना चुके हैं जो देश जिनके पास हैं वो दूसरों का विरोध करते हैं। यही मामला ये हम लोग क्यों इस पर डिस्कस कर रहे हैं कि जो रसिया और यूक्रेन वा, वार वाला मामला चल रहा है, इसमें कहा जा रहा है कि रसिया ने यूक्रेन पर इसका यूज किया गया है थर्मोबैरिक वेपन का। हालांकि इसकी पुष्टि अभी नहीं हुई है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि ये इस तस्वीरों में वहां पर इसके लॉन्चर देखे गए हैं, रॉकेट लॉन्चर देखे गए हैं जिससे कि इसे प्रक्षेपित किया जाता है, उसे छोड़ा जाता है कि वहां पर उसे रसिया के द्वारा उसे देखा गया, रसिया के सैनिकों द्वारा ले जाते हुए देखा गया है, तो हो सकता है कि इसका यूज किया गया हो। तो अगर इसको बात करें कि अगर क्या बंकर में चले जाएंगे तो क्या इससे बच सकते हैं? जी नहीं। अगर ये बंकर के पास भी, अगर ये बंकर तक भी पहुंच गया तो वो बंकर को भी तहस नहस कर देगा। बिल्डिंग चाहे जितनी भी मजबूत तरीके से बनाया गया हो, मजबूती से बनाया गया हो, ये बम जो रहेगा वैक्यूम बम, ये उसे भी नष्ट कर देगा। कहा जाता है कि अगर ये इंसान तक के कांटेक्ट में आ गया, मनुष्यों के कांटेक्ट में आ गया, तो ये उनके अंदर की जो हवा रहेगी उसे पूरी तरह से सोख लेता है और न जानते हुए भी, यानी कि पता भी नहीं चलेगा, ये अंदर ही अंदर एक दो दिन में अंदर की जो फेफड़ा रहेगा, किडनी रहेगा, इन सबको जितने भी चीज़ें हैं हमारे अंदर वो सब गला के ख़त्म कर देगा। और इसीलिए हमारे लिए खतरनाक होता है। ये न दिखने वाली भी चोट देता है, यानी कि दिखेगा भी नहीं ऐसी चोट ये देगा, अंदरूनी चोट रहती है जिसे कि वैक्यूम बम से ऐसा देखा जाता है। तो इसलिए जो अमेरिका ने आपका आपने जाना कि अमेरिका ने जिसका परीक्षण किया था मदर ऑफ ऑल बम, और रसिया ने फादर ऑफ ऑल बम का किया था, जो कि चार साल बाद जब अमेरिका ने किया उसके चार साल बाद रसिया ने किया था इसका परीक्षण। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि कैसे ये वर्क करता है, किन किन स्टेपों में वर्क करता है, कैसे कैसे किस किस स्टेप में वर्क करता है ये वैक्यूम बम, किन किन नामों से जाना जाता है। इसके अलावा एक नाम और है जिसे कहते हैं फ्यूल एयर विस्फोटक, ये तीसरा नाम भी आप इसमें इसमें जोड़ सकते हैं। इसके बाद जो इसमें परीक्षण किया गया था तो जो चौवालीस टन के जो जो बम होते हैं उसके बराबर इतना उतने विस्फोटक जितना होता है उस समय उसके बराबर इसमें विस्फोट हुआ और पूरे वहाँ के जहाँ भी ये ब्लास्ट होता है वहाँ की सारी ऑक्सीजन को ये सोख लेता है। सबसे पहले ये फ्यूल फैलाता है, फिर वहाँ वो बादल में बदल, बदल जाता है, फिर उसी में से एक और ब्लास्ट होता है और वही ब्लास्ट क्या करता है वहाँ पर आग का रूप ले लेता है और जिसके तरह से जो भी वहाँ पे चीज़ें रहती हैं सब नष्ट करके रख देता है। तो I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा कि क्या है वैक्यूम बम।
फिर हम आएंगे एक नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की टॉपिक लेके, डेली करंट अफेयर की टॉपिक लेके, कि आपको ये बहुत ही आसान शब्दों में समझ में आए। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, डेली करंट अफेयर के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।